Hello everyone, welcome to babys gallery. Babys gallery में आज हम डिस्कस करेंगे छह महीने के बच्चों का खाने, खाना कैसे इंट्रोड्यूस करते हैं। तो आइए जो मेन क्वेश्चंस है वो देख लेते हैं। राइट टाइम क्या है, राइट हैबिट क्या है। तो राइट टाइम तब है जब आपका baby 180 डेज का हो गया है, यानी कि सिक्स मंथ्स ओल्ड, बैठ पा रहा है विथ या फिर विदाउट सपोर्ट। अगर आप लेके बैठ रहे हैं तो वो बैठ पा रहा है। सीधा बैठना बहुत जरूरी है खाने के लिए ताकि चोकिंग ना हो। आप उनको एक खाना एक्सप्लोर करने दीजिए, फिंगर फूड दीजिए like steamed carrot, potato, beans, steam करके थोड़ा लंबा लंबा काट के baby को दीजिए। baby एंजॉय करेगा, खाना लेके एक्सप्लोर करेगा, उनको इंटरेस्ट आएगा। तो उसके बाद आप baby को अपराइट बिठा के खाना खिलाइए, स्पून से या फिर हाथ से खिलाइए। आप पैलेडी वगैरह का इस्तेमाल मत कीजिए सॉलिड फूड खाने के लिए। एक जगह पे बिठा के खिलाने का ट्राई कीजिए। बाद में क्या होता है कि हम लोग कंप्लेन करते हैं कि हमारा बच्चा एक जगह पे बैठ के नहीं खाता है, घूम घूम के खाता है। तो ये बात पहले से प्रैक्टिस कराने की जरूरत पड़ती है। तो इसके लिए आप हाई चेयर या बूस्टर सीट का यूज कर सकते हैं। इसमें क्या है, सामने एक टेबल होता है, बच्चे को आप उसमें खाना दे सकते हैं, बच्चों को भी इंटरेस्ट आता है। एक साल तक ब्रेस्ट मिल्क या formula milk main source of nutrition है। खाना सिर्फ टेस्ट के लिए है, मजे के लिए है बच्चे के लिए। तो जोर मत कीजिए। अगर बच्चा आपका दो तीन स्पून भी खा रहा है तो it's okay, धीरे धीरे आप क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं जैसे जैसे बच्चे को इंटरेस्ट आएगा। मेन है आपका ब्रेस्ट मिल्क और फॉर्मूला मिल्क टिल एक वन ईयर। फर्स्ट फूड क्या होना चाहिए, तो फर्स्ट फूड में हमारे पास जो लिस्ट है आप देख लीजिए, ये हम बाद में फिर से डिस्कस करेंगे। मेन है मैश पोटेटो, स्टीम्ड या ग्रेटेड एप्पल, पेयर्स, मौसमी जूस, बनाना, राइस, दाल, रागी पॉरेज, खिचड़ी डिफरेंट वेजिटेबल्स के साथ, होममेड सेरेलैक। एक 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 करके इंट्रोड्यूस करना है बच्चे को, एक साथ सारा नया नया चीज नहीं खिलाना है। एक नया चीज खिलाना है, वेट करना है दो तीन दिन, बच्चा कैसे कोप करता है देख के फिर नया दूसरा चीज खिलाइए आप बच्चे को। इससे क्या होता है, अगर एलर्जी का सिम्टम्स है तो आपको समझ में आ जाएगा। मील फ्रीक्वेंसी क्या होनी चाहिए, पहले तो आप एक मील से स्टार्ट करेंगे, एक साथ दो तीन मील स्टार्ट अगर कर देंगे तो याद रखिए बच्चे का main source of nutrition breast milk या फॉर्मूला मिल्क है। तो आप जैसे ज्यादा क्वांटिटी का सॉलिड खिलाएंगे बच्चा ऑटोमेटिकली ब्रेस्ट मिल्क और फार्मूला मिल्क का क्वांटिटी कम कर देगा, क्योंकि बच्चे का पेट बहुत छोटा होता है। तो अगर आप सॉलिड ज्यादा खिला रहे हैं तो obviously breast milk formula milk नहीं पी पाएगा बच्चा। तो उसके लिए जरूरी है कि आप थोड़ा थोड़ा करके खाना दीजिए, एक मील दीजिए, दो तीन हफ्ते बच्चे को एडजस्ट करने दीजिए, फिर नया कुछ दीजिए। डिनर लास्ट में इंट्रोड्यूस करना है। पहले जो आप खाना खिलाएंगे सिर्फ मेनली आप दिन के टाइम पे खिलाएँगे। No salt, no sugar, no honey, no cow milk till one year of age, ये डब्ल्यू एच ओ रिकमेंडेड है। आप बिना सॉल्ट और शुगर का, आप, आप बोलते हैं कि बच्चा बिना सॉल्ट का नहीं खा पाता है, हम ही नहीं खा पाते हैं, बच्चे कैसे खाएगा, ऐसा नहीं है। बच्चे का टेस्ट बड डेवलप नहीं होता है सॉल्ट के लिए। अगर हम लोग विथ सॉल्ट देते हैं तो बच्चा वो टेस्ट बच्चे को आता है, और उसके बाद अगर आप विदाउट सॉल्ट देने की कोशिश करते हैं तो बच्चा नहीं खा पाता है। लेकिन पहले आप अगर विदाउट सॉल्ट देते हैं बच्चे को वही टेस्ट समझ में आएगा, विथ सॉल्ट का टेस्ट बच्चे को समझ में नहीं आता है। बच्चे के किडनी के लिए एक्सेसिव सॉल्ट अच्छा नहीं है, तो प्लीज अवॉइड। आप sweet potato, jaggery, date syrup जैसी चीजें यूज कर सकते हैं as natural sweetener. Butter use करते हैं सॉल्ट के जगह पे। स्पाइसेस यूज कर सकते हैं टेस्ट एनहांसमेंट के लिए, जैसे कि टर्मरिक, जीरा, हींग। पैकेट मिल्क और cow milk after one year use कीजिए, till one year breast milk या ओनली फॉर्मूला मिल्क। इससे बच्चा जो है उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलेगा। इसके बाद हम लोग जो, अ, हमारा जो फूड चार्ट था वो और एक बार देख लेंगे। मैश पोटैटो, स्टीम्ड और ग्रेटेड एप्पल और पेयर, मौसम्बी जूस, बनाना, प्लीज एक एक करके इंट्रोड्यूस करना है। अगर आज हमारे मैश पोटैटो दिया है, दो तीन दिन तक नया कुछ नहीं देना है, या एटलीस्ट दो दिन तक आप मैश पोटैटो दो दिन तक दीजिए, बच्चा अच्छे से खा रहा है। फिर आप दूसरा जैसे एप्पल या पेयर या कैरेट, तो तीसरे दिन लेट से आपने कैरेट इंट्रोड्यूस किया तो आप नेक्स्ट दो दिन तक पोटैटो और कैरेट दे सकते हैं। उसके बाद और एक चीज इंट्रोड्यूस कीजिए। तो इससे क्या होता है, अगर बच्चे को किसी चीज का एलर्जी है तो आपको समझ में आएगा। आप ट्राई कीजिए सारा नया चीज जो है वो दिन में देने के लिए, क्योंकि क्या कभी-कभी क्या होता है कि बच्चे को किसी चीज का अगर रिएक्शन होता है तो आपको टाइम मिलता है उस पर रिस्पॉन्ड करने के लिए, उस पर रिएक्ट करने के लिए। अगर डॉक्टर को कॉल करना है, कुछ करना है, अगर बच्चा खाना खा के सो जाता है तो आपको वो समझ में नहीं आएगा अगर कुछ रिएक्शन होता है या कुछ होता है। तो रिकमेंडेड है आप जो भी नया कुछ देंगे सुबह के टाइम पे दीजिए, रात को नहीं। डिनर सबसे लास्ट में इंट्रोड्यूस करना है, क्योंकि डिनर जो है वो डाइजेस्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है। सनसेट के बाद बोलते हैं कि जो आप खा-, खाते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो हो जाता है, तो डिनर लास्ट में इंट्रोड्यूस कीजिए। Thanks a lot for watching us. Hope you have a lovely journey ahead with your baby. Thank you.
अगर आपको हमारा रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.